हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आसा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे तो आज है तिल्वा चौथ और आज के दिन हम लोगों के यहां पूजा बाठ होता है और स्वादिष्ट स्वादिष्ट तिल के लड्डू बनते हैं तो हमारे घर में भी हमेशा की तरह है आज लड्डू बन रहा है तो आपको दिखाते हैं लड्डू की रेशिपी कैसे बनती है तो चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तो हमारे गाउं में ऐसा माना जाता है कि चूले में बनी हुई चीजादा टेश्टी और स्वादिष्ट होता है तो बड़ी मम्मे चूला जला के तिल को भूंजरना इस्टार्ट कर दी है और इसको कंटीनियू चलाना पड़ता है जब तक कि इसमें से खुसबू नहीं आने लग जाती अब ये एक धाले में और तिल रखा हुआ है कच्चा पिलकुल साफ सुथरा बलेक तो अभी हो गया है भूंज के तैयार है और इसको अब खाली कर लेते हैं एक थाली में और हमारी बड़ी मम्मी जो भी हमेशा बनाती है हमेशा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है इसलिए आज लड़्डू भी वही बना रही है और अब दूसरे थाली का भी तिल कड़ाई में डाल दिया गया है और अब इसकी भी भूंजाई चालू हो गई है और अब यह भी भूंज के तैयार हो गया है और कड़ाई खाली कर ले रही है और अब जाएगा करहाई ये मूंखली के दाने और इसको भी भूंजा जाएगा और इसके छिल के निकाल के दिल में डाला जाएगा और अब में मिनारियल गिस रही हैं क्योंकि इसको डालने से इसका सुआदा और जादा बढ़ जाएगा बहुत सारी चीजे डगती हैं लड़ू में आप देखते जाएगे वीडियो विल्कुल भी इसकी मत करिएगा कंटीन्यू बने रहिएगा वाओ मम में कितना मस्त नारियल का गरी बनाएगे देखे बिल्कुल बारीग है अब इसको डालेंगे तिल में ने तिल में तिल में और अब हमारे मुम फली के दाने भी तयार हों गए हैं भूंज के और अब इसके छिलके निकाले जाएंगे देखिए कैसे इसके छिलके निकालती हैं मम्मी और इधर बड़ी मम्मी कड़ाई में गुर डाल के चासनी बनाने की तयारी करना चालू कर दी हैं और उसमें थोड़ा पानी भी डाल दी है देखिए चासनी कैसे बनाई जाती है और मम में इधर मूम फली के चलके निकाल रही है ये देखिए लगभग अफचासनी तयार होने वाली है कुछ मिनट और लगेंगे वीडियो बिल्कुल स्किप मत करियेगा वने रहीएगा आगे चलते हैं अब एक बड़े से टफ में तिल को डाल लिया गया है और उसमें सारे ड्राइफ रोड जो भी हैं मूम फली के दाने नारियल की गरी मिलाया जाएगा और फिर उसमें सीरा डाल के लड़ बनाया जाएगा सबसे पहले इन सबको मिक्स करके फिर उसके उपर चासनी डाल के फिर लड़ बनाने का प्रोसेस चालू करना पड़ेगा और अब इसमें चासनी डाली जा रही है कुछ लोग क्या करते हैं सीधे तिल को ही कड़ाई में डाल के कठा चासने मिला के फिर लड़ बना लेते हैं लेकिन बड़ी मम्मी अपने इस टायल में बना रही है तिल के उपर चासनी पहले डाल के उसको मिक्स करके फिर लड़ बनाएंगी और अब लड़ बनाना चालू कर दिये हैं मम्मी लोग ये देखिए हाथ में थोड़ा पानी लगा के फिर लड़ू बनाते हैं जिससे की चासनी हाथ में चिपकती नहीं और लड़ू अपने सेप में अच्छे से बनता है तिली के लड़ू बनने के बाद अब बड़ी मम्मी कसार का लड़ू बना रहे हैं साथ पता होगा कुछ लोगों को कसार के लड़ू पता नहीं कौन कौन से आटे में लाके बनाया जाता है अब उसकी तैयारी बड़ी मम्मी कर रहे हैं थोड़ा बैक ग्राउंड खराब दिख रहा है क्योंकि इस समय घर में जगह नहीं है जब से घर बन रहा है तो चूल है इसे जगह में है कि सब समान पड़ा हुआ है आइट साइड में तो इसको इगनोर करिएगा अब ये भी अच्छे तरह से भूज गया है और इसको निकाल लेते हैं टफ में और अब इसमें सक्कर मिलाया जाएगा जिससे इसका टेस्ट थोड़ा और ज़्यादा बढ़े और अब इसमें ट्राइफ रोट काजु बादाम भी डाल देंगे इसको भूज की अच्छे तरह कूट लिया गया है इसमें सारे ड्राइफ फ्रूट्स मिक्स करके चासनी भी डाल दिया गया है और अब बनेगा इसका लड़ू ये देखिए ऐसे लड़ू बनाया जाता है गोल गोल कितना मस्त दिख रहा है ये देखिए तो कुछ इस तरह से हमारे घर में लड़ू बनाया जाता है आप अपने घर में भी ट्राइ करिएगा और बताइएगा कि कैसा बना तो चलिए बलड़ू सारे बन जाएं तो आपको दिखाते हैं अपने लड़ू ओ़ू अपको दोगरा है अपस्ट मैं फोल बनाया जाता है ये इस नापको धूझाते हैं गड़ू गफसे हमारे मारे करीएगा जाएगा झाले किता है सुझीग गूख़ू ऑवजुजश जाले ये जाईणते हैं